वस्समाइ ज़ातिल बुरूज।
चलिए एरीज, आप लोगों के लिए देखिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़ा सा स्टक महसूस कर सकते हैं। होता है ना कभी-कभी कोई ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें हमें लगता है कि हम कुछ कर भी नहीं सकते, हम इससे बैक ऑफ भी नहीं कर सकते और बहुत अटका हुआ हम महसूस करते हैं। तो कुछ इस तरीके की सिचुएशन रहती हुई दिख रही है और प्लीज़ इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो। ये ज़िंदगी है, ऐसा हो नहीं सकता कि हमेशा चीज़ें हमारे हिसाब से हों, कभी भी कोई भी हमारी लाइफ में ऐसी सिचुएशन ना आए। लेकिन जब भी ये सिचुएशन आती है हम उसको किस तरीके से डील करते हैं, उसी को लेकर हमारे माइंड में सेल्फ टॉक क्या चल रही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इस चीज़ को लेकर अवेयरनेस रखें। और एक और गाइडेंस ये कार्ड देता है, इस वीक आप चीज़ों को अनदेखा ना करें, अनसुना ना करें। कितनी बारी छोटे-मोटे इश्यूज होते हैं और हम उनको अवॉइड करते हैं, हमें लगता है कि अब इनको टैकल करेंगे ना तो और ज़्यादा you know problems आ जाएंगी या फिर और ज़्यादा चीज़ें खुल जाएंगी, तो बेहतर है कि इनको ना अनदेखा कर दो, अनसुना कर दो। और ऐसा करके हम सिर्फ टेम्परेरली चीज़ों को अवॉइड कर रहे होते हैं। बैक एंड पे वो इतनी ज़्यादा बढ़ती रहती हैं, फिर एक दिन आता है कि हम उनको अवॉइड नहीं कर पाते हैं, अगेन वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई होती हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। इंग्लिश में एक कहावत है, stitch in time saves nine. तो जैसे ही कोई भी मसला थोड़ा सा भी हो उसको उसी टाइम सॉर्ट आउट कर लें। ऐसा करेंगे तो उस टाइम ज़रूर छोटा-मोटा इशू होगा, लेकिन बाद के लिए चीज़ें बहुत बेहतर रहेंगी। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। अदरवाइज़ देखिए कुछ बहुत गलत ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है, सिर्फ एक स्टैगनेंट सी फीलिंग हो सकती है, चीज़ें रुकी हुई हैं, आगे नहीं बढ़ रही हैं और ट्रस्ट मी उसके लिए बहुत हद तक आप ही रिस्पॉन्सिबल रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि शायद एरीज आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, चॉइस नहीं ले पा रहे हैं। एंड येस, इस चीज़ का भी ख्याल रखें, कोई डिसीजन कोई चॉइस लेनी हो उसको आप पोस्टपोन ना करें, उसको आप you know आगे के लिए ना छोड़ें, इस वीक ज़रूर ले लें, क्योंकि जो भी डिसीजंस चॉइसेस हम अभी ले रहे होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं हमारा फ्यूचर क्रिएट कर रहे होते हैं। और जब हम प्रेजेंट मोमेंट में डिसीजंस और चॉइसेस को डिले करते हैं तो फ्यूचर में जो चीज़ें हो सकती हैं हम उनको भी डिले कर रहे होते हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो देखिए एकदम से ऑपोजिट पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। जहां प्रोफेशनल फ्रंट में मैंने आपको कहा कि आप थोड़ा सा अटका हुआ महसूस कर रहे हैं, चीज़ें रुकी हुई सी लग रही हैं, वहीं पर्सनल फ्रंट में बहुत तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, एक ग्रोथ होती हुई दिख रही है, प्रोग्रेस होती हुई दिख रही है। अब देखिए जिस भी चीज़ पे आप पर्सनल फ्रंट में फोकस कर रहे हैं या फिर जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक हो रहा है उसी से ही रिलेटेड फिर से कहूँगी ग्रोथ प्रोग्रेस होती हुई दिख रही है, चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग बना रहे हैं। और पर्सनल फ्रंट में पीछे किसी चीज़ में अगर आप अटका हुआ महसूस कर रहे थे तो इस वीक उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड भी कोई एक्टिविटी हो सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई काम आप कर रहे हैं उसकी डेडलाइन नज़दीक आ गई है और आपको लग रहा है कि अभी तो बहुत सारा काम रहता है, अभी तो बहुत स्पीड से काम करना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं किसी लेवल पे या तो आप स्पीड मेंटेन करना चाह रहे हैं या यू नो बहुत स्पीड से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, या एक्सटर्नल फ्रंट में इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है कि आपको लग रहा है मुझे अपनी स्पीड मैच करनी पड़ेगी, नहीं तो फिर मैं पीछे रह जाऊंगा या रह जाऊंगी। तो पर्सनल फ्रंट में चीज़ें ठीक-ठाक रहती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट बहुत सारी चीज़ें हो सकता है एक साथ आ रही हैं, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ एक साथ आ रही हैं, मैनेज करने में थोड़ा सा इशू हो रहा है, जो भी एक पॉजिटिव सेंस में होता है। और ये बाकी तो मैंने आपको बताया ठीक-ठाक रहता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल में थोड़ा सा आप इन चीज़ों का ख्याल रखें जो मैंने कहा है, तो आप उसको बेहतर कर पाएंगे। एंड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए नो नीड टू वरी का कार्ड है। अब किसी भी चीज़ की चिंता अगर आपको हो रही है, मन ही मन कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, कभी-कभी हम अवेयर होते हैं, कभी-कभी हम नहीं अवेयर होते हैं, तो बहुत ही क्लियरली आपको एंजल्स कहते हैं प्लीज़ फिक्र ना करें, चिंता ना करें, सब कुछ बढ़िया हो जाएगा। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
वाला जो टाइम है ट्वेंटी नाइन्थ का जो एरिया है, यहाँ तक आपने अपना सदका लाजमी कर देना है। और thirtieth September and first of October से फिर आपका जो सॉफ्टवेयर है आपके सितारे का वो अपडेट हो जाता है। पाकिस्तान में कि ये नई सी फ्रेज़ जो है वो इंट्रोड्यूस हुई, तो यहाँ पे नज़र आता है कि फिर आप जो है उसमें बेहतर हो जाते हैं, आपका सितारा बहुत हद तक बेहतर पोजीशन में आ जाता है। फाइनेंशियली फिफ्थ ऑफ सितंबर के बाद से जो है फाइनेंशियली जो सितारे की जो पोजीशन है वो नज़र आती है कि पैसे की इनकमिंग भी होगी, लेकिन पैसे की इनसिक्योरिटी भी आपको तंग कर सकती है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको अपनी चीज़ों को मैनेज करना पड़ेगा एरीज। बच्चों वाला हाउस जो है, लव हाउस जो है, उसमें <coughs> उसमें सितारा जो है वो बिल्कुल परफेक्ट है। लव लाइफ में इस वक्त आप सेफ़ हैं, हालांकि लव स्टार्स औरतों के डिस्टर्ब हैं, लेकिन आप सेफ़ हैं एरीज, चाहे ख़वातीन मुझे सुन रही हैं या हमारे मर्द भाई मुझे सुन रहे हैं। और बच्चों वाला हाउस जो है उसमें भी आपकी पोजीशन इस वक्त जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह सेफ़ है, महफूज है। एक चीज़ जो हमें आपके लिए डिस्टर्ब कर रही है वो है इस वक्त में एरीज आपका रिलेशनशिप हाउस, क्योंकि ट्वेंटी फोर्थ को सन भी वहाँ पे चला गया है, ठीक है ना, जो नई पोजीशन बदली है। तो इस इस वक्त ये हो जाएगा घरों में या बिजनेस रिलेशंस में तू भी तलवार सा मैं भी तलवार सा, यानी कि आपको ज़रा चीज़ें मैनेज करना जो है वो थोड़ा डिफ़िकल्ट लग सकता है रिलेशनशिप एरिया में, चाहे बिजनेस रिलेशनशिप है चाहे वो जो है आपकी, प्लीज़ चैनल इस तरह ना किए जाए, मेरी आंखों को चक्कर आ रहे हैं। तो वो जो है अब आप लोगों को नहीं कह रही, मुझे पीछे मेरे दिमाग में पहले इस वक्त एक सिचुएशन अजीब हुई हुई है। अच्छा जी, तो यहाँ पे सितारे की जो पोजीशन है रिलेशनशिप एरिया में परफेक्टली फ़ाइन है। जॉब हाउस भी अल्लाह के फजल से ट्वेंटी फोर्थ अगस्त के बाद से ये भी सेफ़ चल रहा है और आपका हेल्थ एरिया भी सेफ़ चल रहा है। तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई इम्तिहान तो चल रहा होता है। फिज़िकल, अल्लाह ना करे फिज़िकली कोई प्रॉब्लम आपको नहीं तंग कर सकता। हाँ, ज़हनी तौर पे तो मेरी ख़तरनाक तरीन पेशगोई एरीज ऑन एयर है कि बहुत सारे लोगों में मेरा रब ना करे दिमागी अमराज पैदा होने के अंदेशे हैं। और इस वक्त एरीज आपका सितारा जिस पोजीशन में है, ये वीक पोजीशन मैं इसे कहूँगी। हर चीज़ हम अच्छी अच्छी नहीं बता सकते ना, मुझे आपको डराना भी है। या तो इसके दो हल हैं, आप अपने किसी भी कंसल्टेंट से जो है वो रुजू करें, अपनी थेरेपीज़ कराएं, या मेरा बेस्ट हल है योगा, मेडिटेशन, और जिस भी रिलीजन में अल्लाह ताला ने आपको पैदा किया है, हमारे रब का फरमान है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल आलमीन कि मैं कुल आलम का रब हूँ। ठीक हो गया, तो हम इसमें अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ फरमाए यहाँ पे कि वो कुल आलम के रब की तरफ से आपके लिए सत्ते खैरा हों रब के हुक्म से। बाकी इस वक्त ज़्यादा दिमाग पे ज़ोर नहीं डालना, क्योंकि ऑलरेडी सितारों की पोजीशन थोड़ी सी जो है जब तक सिक्सटीन्थ अक्टूबर नहीं आती थोड़ी सेंसिटिव है। अगर आप दिमागी तौर पे आप ना कैपेबल हुए तो आपसे जो रिलेशनशिप एरिया है ना वो नहीं संभलेगा, आपसे हैंडल करना उसको मुश्किल हो जाएगा। तो मैं आपको कैसे उस मुश्किल में डाल सकती हूँ ना, क्योंकि ये हमारा आपका रेजोल्यूशन ही नहीं है।
तो इस वक्त आपने जितना अपने मज़हब से जो है रुजू कर सकते हैं, वॉक कीजिए, योगा कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, उससे क्या होता है कि हैप्पी हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं और आप इस काबिल होते हैं। अल्लाह भला करे जिसने आज यहाँ सिगरेट पी है मेरे स्टूडियो में, अल्लाह उसका बहुत भला करे। <clears throat> तो वो जो है आ, आ, यहाँ पे मुझे एक्चुअली बहुत सफोकेशन होती है और आज मैं मना नहीं कर सकी एक मेहमान को स्मोकिंग से, और मेरा उसके बाद जो हशर हो रहा है मैं आपको बता भी नहीं सकती क्या प्रॉब्लम हो रही है। तो जी फाइनेंशियली आपका सितारा ठीक है, बच्चों वाला house, love house, job house, health area, और यहाँ पे भी आप ठीक है। जहाँ वीक है उसमें हमने एरीज़ आपको तसल्ली से बताया है। और जो हमारी एरीज़ बहनें हैं या हमारे जो है वो एरीज़ मैरिड ख़वातीन हैं, याद रखें इस वक्त अपने खाविंदों को थोड़ा सा सब्र से, थोड़ी टॉलरेंस से जो है ना आपने डील करना है। आपने ये नहीं करना कि मैं भी मूड दिखाती हूँ या मैं भी स्कोर सेटल करती हूँ, वरना उसके नतीजे में चीज़ें आपके लिए डिस्टर्ब हो जाएंगी। तो ये मेरा ख़ास तौर पे अपनी एरीज़ बहनों को मशवरा है, क्योंकि आप लोगों के लव स्टार्स जो हैं वो डिस्टर्ब हुए हैं। तो ये था जी हमारे एरीज़ के इस हफ्ते के सितारों का हाल।